हम सैल पुत्री माता की तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम सैल पुत्री माता की तुम्हे कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं पहले नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्यों हार, भगतों को लगाएं पार नो रातों का त्यों हार, भगतों को लगाएं पार परवत राज हिमालय के घर लेके जन्म ये आई सिला की पुत्री होने से ये सैल पुत्री कहलाई दाएं हाथ में लिये हुए हैं मास्यू का तिरसूल बाएं भुजा में माता की सज़ता है, कमल का फोल बिसभ वाहन हैं, माता का बड़ा निराला है रतन जडित हैं, मुकुटशी से और गले में माला है शैल पुत्री माता का जो भक्त भिध्यान लगाए वैवाहिक जीवन उसका तो खुसियों से भर जाए पहला रूप ये मादुरगा का सभी बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोडातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नोडातों का आता है जब जब पावंत्योहार पहले नोडाते में इन्हें ही पूजता है संसार सैल पुत्री की पूजा जो मन से करते हैं अनधन के भंडार सदा भगतों के भरते हैं होते हैं मजबूत इरादे जिनके नेक विचार ठोस सिला की तरहां ही होता उनका आधार स्यूकी प्रिया है माता और शक्ति का है ये रूप नोडुर गा में हैं पहला मासैल पुत्री रूप किस्मत वाले होते हैं जो इनको ध्याते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नोराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पास पूर्व जन्म का नाम तो इनका माता सती कहलाया नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पास पूर्व जन्म का नाम तो इनका माता सती कहलाया राजा दक्षि कि थी पुत्री भोले संभ्या हर चाया एक बार रिसिमुनियों ने मिल करके यग्य किया राजा दक्षि को भी रिसियों ने यग्य में बुला लिया राजा दक्षि का किया सभी रिसिमुनियों ने सम्मान लेकिन स्यू संभू ने दिया ना उनकी और कोई ध्यान सोचा दक्षिन मैं तो हूँ संकर के पिता समान लेकिन श्यू ने मुझे देख कर किया नहीं प्रेनाम राजा दक्ष इस बात को मन से भुला ना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार एक बार फिर राजा दक्ष ने महायग्य करवाया भेजनी मंत्रण सभी देवतावों को है बुलवाया लेकिन राजा दक्ष के मन मेशु के लिए है द्वेश सती और सुसंभु को कोई भेजाना संदेश माता सती को पता लगा तो सिव से लगी है कहने महायग्य का आयो जन मेरे पिता लग करने बोले सिव संभु के हमें वहाना बुलवाया है लाजा दक्ष की ओर से ने उताना कोई आया है बिना बुलाए मेहमान हम नहीं बनना चाहते है पावन कथा सुनाते है पहले नौराते में इनके रूप को ध्याते है हम कथा सुनाते है नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार लेकिन सतीन यग्य में जाने की ली है था सोचाना के वहां पे जाने पर होगा अपमार ले आग्या वोश्यू संकर की यग्य में आई है खुद उनकी बहनों ने ही फिर हसी उडाई है लेकिन देख सती को उनकी माने गले लगाया फिर तो सतीन यग्य भूमी को देखना है चाहा सब देवों के लिए बना था बैठन का अस्थान राजा दक्षिन शू संभू का नहीं रखा पर ध्यान ना ही अपनी पुत्री से वो नजर मिलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में इनके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार माता सतीना सहपाईशू संभू का अपमान बोली पिता से भुगत ना होगा आपको अब परिनाम सभी देवता आपने तो है यग्य में बुलवाएं चू संकर को भूल गए क्यूं याद नहीं आएं हुआ यग्य आरंभय लेकिन पूरा ना हो पाएं करो यत्न हे पिता सिरी तुम जितने भी चाहें हवन कुंड में माता सतीने कर लिया आत्मदाह देख सभी घबराएं हैं अब जाने होगा क्या कौन से लीला जाने भोले नाथ दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नोराते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार पता लगा जो भोले को वो क्रोध में भरके आए जलती हुई सती को है हाथों में लिया उठाए तीसरा नेत्र भी खुल गया वो लगे है टांडो करने थर थर लगे कापने सब तो लगे कोप से डरने ब्रह्मा जी ने की विंती विश्नुजी से है आन आप निकाले विश्नुजी इसका कोई समधान अपना सुगर सन विश्नुजी ने दिया है फिर तो छोड़ जलती हुई सती के अंग तो विखरे चारोर भोले लेकिन सांत अभी भी ना हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार वीर भत्र को भोले ने अपनी शक्ती से बनाया भत्र काली रूप सती के क्रोध से है ये आया करने लगे संघार वो दोनों सामन जो आए शूका जो अपमान करे वो कैसे बच पाए वीर भत्र और काली ने है बदला सब से लिया राजा तक्ष कसीस काट कर घड़ से अलग किया ब्रम्हा जी फिर भोले से ये करने लग विन्ती माफ करो है भोले तक्ष ने कर दी है गलती भोले तो भोले है आखिर मान नहीं जाते है पावन कथा सुनाते है पहले नो राते में इसके रूप कुध्याते है हम कथा सुनाते है नो रातों का त्योहा भगतों को लगाए पार नो रातों का त्योहा भगतों को लगाए पार राजा दक्ष को भोले ने फिर दे दिया जीवन दान भोले के चरनों में फिर तो दक्ष गिरे है आन अस्व में घ्यग भी तो है फिर पूरा करवाया है लेकिन अपनी सती को भी भोले ने गवाया है कहने लगी है सती मैं अगले जन्म में मिल जाओंगी परवत राज हिमाले की जब पुत्री बन आऊंगी फिर तो हिमाले की पुत्री मा बन कर है आई शैल पुत्री इसी जनम में है वो कहलाई इसलिए तो पहले इनके रूप कुध्याते है पावन कथा सुनाते है पहले नवराते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते है नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार माता के सब रूप यू तो भाते हैं भगतों को प्रथम दिन जिस रूप की पूजा नवराते में हो शैल पुत्री उसी रूप को भगतों कहा जाए माता अपनी कृपा भी भगतों पे हैं बरसाए हनस राज रिलहन के लिए भी आज घड़ी सुभ आई शैल पुत्री मा की महिमा डियस पाल ने गाई मात शार दे की किर्पा हुई मुझ पे बड़ी अपार महिमा वर्डन कर पाया ये फौजी सुरेस कुमार कथा को सुनने वाले सब उत्तम फल पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पहले नौराते में मा के रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार